Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको high low short kurti बनाना बताऊंगी। तो ये मैंने डेढ़ मीटर कॉटन लिनन का फैब्रिक लिया हुआ है। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और इसकी टोटल लेंथ मैंने चौदह इंच रखी है। ये तेरह इंच हमारी रेडी होगी। और शोल्डर के लिए मैं साढ़े सात इंच पर निशान लगाऊंगी। इसमें हम बोट नेक गला बना रहे हैं। और आर्म होल की लेंथ भी मैं साढ़े सात इंच ही रखूँगी। तो साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। और यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसे चार से डिवाइड करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने टोटल ग्यारह इंच का फैब्रिक लिया हुआ है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी गले की चौड़ाई के लिए मैं साढ़े चार इंच पर निशान लगाऊंगी और पीछे की गले की लंबाई के लिए मैं ढाई इंच पर निशान लगाऊंगी और आगे की गले की लंबाई के लिए मैं चार इंच पर निशान लगाऊंगी। पीछे के लिए मैंने ढाई इंच पर और आगे के लिए मैंने चार इंच पर निशान लगाया है और दो निशानों पर हम बोट नेक शेप ड्रॉ कर देंगे फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी जो हमारा आर्म होल है वहाँ से हमें हाफ इंच पर शोल्डर स्लोप के लिए निशान लगाना है और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। हाफ इंच का ही हम इसमें शोल्डर स्लोप रखेंगे। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे। वापस से डबल फोल्ड करते हुए हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो इस तरह से मेरे दो पार्ट है फ्रंट और बैक के लिए। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी बंद वाली साइड है। अभी ऊपर से हमें टॉप का पार्ट रख देना है और निशान लगा लेना है। ऊपर की तरफ से हम निशान लगा लेंगे। अभी जो इसकी लेंथ है वो मैंने 21 इंच की रखी है और टॉप का पार्ट हमारा 14 इंच का है, तो ये 13 इंच का रेडी होगा। तो ये टोटल लेंथ हमारी 34 इंच यानी कि 34 इंच की बनेगी। और नीचे से जो इसकी चौड़ाई है वो 17 इंच की है। अभी जो हमने ऊपर निशान लगाया है उस निशान को हमें नीचे तक तिरछी लाइन में ड्रॉ कर लेना है।
तो ऊपर से नीचे तक हमें एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसे हमें कट कर देना है। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी ऊपर से जो बंद वाली साइड है उसे भी हमें कट कर देना है। तो ये दो पीस हो जाएंगे फ्रंट और बैक के लिए। तो इस तरह से मैंने बॉटम पार्ट की कटिंग कर दी है और ये दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी इसमें से जो एक पार्ट है उसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है और ऊपर से हमें 16 इंच पर निशान लगाना है। इसमें हम हाई लो का शेप ड्रॉ करेंगे। तो मैंने 16 इंच पर निशान लगाया है और नीचे से कम से कम 6 इंच आना चाहिए। और इसमें हमें हाई लो का शेप ड्रॉ कर लेना है। जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं उसी तरह से हमें इसमें हाई लो का शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी हमें इसे कट कर देना है। तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट रहेगा जिसमें हमने हाई लो का शेप कट किया है और ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो ये मेरे पास थोड़ा सा ही फैब्रिक बचा हुआ था, इसी में से मैं एक छोटी स्लीव कट करने वाली हूँ। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और स्लीव की टोटल लेंथ में साढ़े चार इंच रखूँगी। ये साढ़े तीन इंच की हमारी स्लीव रेडी होगी। एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है और ऊपर से स्लीव की चौड़ाई के लिए मैंने साढ़े आठ इंच का फैब्रिक लिया है। और कैप स्लीव की लेंथ के लिए मैं ढाई इंच पर निशान लगाऊंगी। बंद वाली साइड से भी हमें ढाई इंच पर निशान लगा देना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ढाई इंच पर निशान लगाते हुए हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और खुली वाली साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जिस तरह से हम नॉर्मल स्लीव कट करते हैं उसी तरह से स्लीव का शेप हमें ड्रॉ कर देना है। और नीचे से स्लीव की चौड़ाई के लिए मैं सात इंच पर निशान लगाऊंगी। जितनी भी आपकी स्लीव की चौड़ाई है उसमें दो इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो ये देखिए मैंने स्लीव की कटिंग कर दी है और ये मेरी दो स्लीव है। अभी सबसे पहले हम इसका नेक बना लेंगे। तो ये मैंने तिरछी पट्टी ली हुई है, ऐसी मैंने दो पट्टियाँ ज्वाइंट की हुई है। अभी इसे हमें सीधी साइड से ही गले के ऊपर रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड कर लेंगे और पूरी पट्टी को हमें अंदर की तरफ मोड़ देना है। और इसी तरह से फ्रंट नेक के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे। सीधी साइड से ही पट्टी को रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगानी है। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देंगे। तो ये देखिए मैंने बैक नेक पर तिरछी पट्टी अटैच कर ली है और फ्रंट नेक पर भी कर ली है। अभी एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं।
तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिया है। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें उल्टा रखना है और सेंटर से ही हमें स्लीव को अटैच कर लेना है सिलाई लगाते हुए। उसके बाद जो स्लीव की बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो सिंपली स्लीव की बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है और इसी तरह से दूसरी साइड की स्लीव में भी हमें सिलाई लगा देनी है। सेंटर से ही स्लीव को रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने दोनों स्लीव रेडी कर ली है और इसकी बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें बॉटम का पार्ट अटैच करेंगे। तो जो फ्रंट का पार्ट है उसके ऊपर हमें फ्रंट का जो हाई लो वाला पार्ट है उसे ही अटैच करना है। तो फ्रंट वाले पार्ट में हमें फ्रंट का पार्ट अटैच करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है और बैक वाले पार्ट के ऊपर हम बैक का पार्ट अटैच करेंगे और इसी तरह से हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए मैंने फ्रंट पार्ट को अटैच कर लिया है और बैक पार्ट को भी मैंने अटैच कर लिया है बॉटम पार्ट के साथ। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और ऊपर से हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेनी है, क्योंकि दो इंच का हमने सिलाई मार्जिन छोड़ा था इसलिए ऊपर से दो इंच का गैप रखते हुए हम दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड से इसकी फिटिंग कर ली है। अभी जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। तो सबसे पहले जो फ्रंट का पार्ट है उसमें हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे, क्योंकि ये राउंड वाला पार्ट है इसलिए हमें इसमें कट लगाने ज़रूरी है, तभी ये अच्छी तरह से फोल्ड होगा। उसके बाद जो इसकी बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। अगर आपको डबल फोल्ड करने में परेशानी हो तो पहले आप इसे सिंगल सिलाई लगा सकते हैं। एक बार फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा लीजिए, उसके बाद इसे दोबारा फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लीजिए, तभी इसकी बॉर्डर अच्छे से फोल्ड हो जाएगी फिनिशिंग के साथ। और जो बैक वाला पार्ट है उसे तो हमें ऐसे ही डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद मैंने ये एक पट्टी कट की हुई है, इस इंच रखी है। इस पट्टी को हमें दोनों साइड से फोल्ड कर लेना है। उसके बाद एक और बार फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है और ये कितनी फिनिशिंग से इसकी सिलाई आई है। तो मैंने पूरे नीचे के पार्ट में सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें साइड में लूप्स अटैच करेंगे बेल्ट को पास करने के लिए। तो ये जो हमने पट्टी बनाई हुई थी इसके मैंने दो पीस कट कर लिए हैं। अभी जो हमारी साइड की सिलाई है उसके ऊपर हमें इस स्ट्रिप को दोनों साइड से फोल्ड करते हुए रखना है। दोनों साइड से हमें इस स्ट्रिप को फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड भी हमें इस स्ट्रिप को दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। इसमें से हम बेल्ट को पास करने वाले हैं।
आप चाहे तो ऐसे ही दो स्ट्रिप बैक पार्ट में भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन मैं साइड में ही दो स्ट्रिप अटैच करने वाली हूँ। इसी तरह से स्ट्रिप को हम दोनों साइड से फोल्ड करते हुए बैक साइड में भी अटैच कर लेंगे, अगर आप करना चाहे तो। तो ये देखिए मैंने इसकी साइड में स्ट्रिप अटैच कर दी है दोनों ही साइड से। अभी आप इसमें से पास करने के लिए कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर में बेल्ट बना सकते हैं। तो मैंने ये ब्लैक कलर का बेल्ट बनाया हुआ है। आप चाहे तो कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर में इसके लिए बेल्ट बना सकते हैं। अभी इस बेल्ट को हम उस स्ट्रिप में से पास कर लेंगे। जो दो स्ट्रिप हमने साइड में अटैच की है उसमें से हमें इस बेल्ट को पास कर लेना है। और बेल्ट को पास कर लेने के बाद हम इस बेल्ट को फ्रंट में नोट बना लेंगे। जिस कलर की आप मैचिंग की सलवार बना रहे हैं या फिर प्लाजो के ऊपर पहनने वाले हैं या फिर धोती के ऊपर पहनने वाले हैं तो उस कलर का आप बेल्ट बना सकते हैं। और इसी के साथ ही हमारी high low short kurti बनकर रेडी हो चुकी है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये tutorial पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.